सत्य को आवृत किया जा सकता है, सत्य को ढाका जा सकता है, लेकिन सत्य को नष्ट नहीं किया जा सकता। हम सत्य को ढाक सकते हैं, सत्य को आवृत कर सकते हैं, लेकिन सत्य को ढा नष्ट नहीं कर सकते। मेघ सूर्य को ढक तो सकते हैं, मेघों से सूर्य ढक तो सकता है, लेकिन मेघों से सूर्य नष्ट नहीं होता है। सूर्य कहे, मेघ कहें कि हमने सूर्य को नष्ट कर दिया, देखो सूर्य को रोक लिया, एक नियत समय तक के लिए ही, जब तक हवा नहीं चली, जब तक पवन नहीं चली, वायु नहीं चली, तब तक मेघ कह सकते हैं मैंने सूर्य को रोक दिया, ढक लिया, लेकिन जैसी हवा चलेगी वे बादल अपने आप छट जाएंगे और सूर्य वापस दिखाई दे जाएगा। इसी बात को आचार्य गुण कह रहे हैं कि सत्य को आवृत किया जा सकता है, सत्य को ढका जा सकता है, सूर्य को मेघ आच्छादित तो कर सकते हैं, परंतु नष्ट नहीं कर सकते। वायु चलेगी, मेघ उड़ जाएंगे, लेकिन सूर्य वैसा का वैसा ही रहेगा। इसलिए इस बात को आज से भूल जाना, जी के राज में रहियो, ऊ की वैसी कहियो, ऊंट बिलैया ले गो, हाजू हाजू कहियो। कि जिसके राज में रहो उसके अनुसार चलो, वैसी बोलते रहो। वो कहे कि ऊंट बिल्ली को ले गया, बिल्ली ऊंट को ले गई है, तो तुम भी कहो हाँ हाँ बिल्ली ऊंट को ले गई है। अब इस बात को भूल जाओ। यदि आप सत्य हैं फिर आपको कोई भी आपको परेशान नहीं कर सकता। जिनवाणी को, जिनवाणी कह रही है भय कहना, भय नहीं कहना जो लोग कह रहे हैं, भय कहना जो जिनवाणी कह रही है। राज किसी का नहीं बचे, राजा अनेक हो गए, भारत में कितने प्रधानमंत्री बदल गए, किसका राज बचा? एक बार भरत चक्रवर्ती दिग्विजय यात्रा करके जब लौटता है तो अपने सेनापति को बोलता है, जाओ इस पर्वत पर नाम लिखो। एक पर्वत है जिस पर जो भी चक्रवर्ती दिग्विजय यात्रा करके आता है उसका नाम कौन सा पत्र है? विश्वांचल, विश्वाचल पर्वत है, विश्वाचल पर्वत रहता है। उस विश्वाचल पर्वत जो भी चक्रवर्ती दिग्विजय यात्रा करता है वो अपना नाम, प्रशस्ति सब कुछ उस पर अंकित कराता है। जैसे आप लोग प्रतिमा स्थापित करते हो तो पूरा नाम, प्रशस्ति सब गांव, देश, शहर, राष्ट्र का सबका नाम लिखाते हुए और अपना नाम लिखाते हो। तो ऐसे ही वहां पर विश्वांचल पर्वत पर सभी चक्रवर्ती अपना अपना नाम लिखाते हैं। अब उस काल में पहला भरत चक्रवर्ती, वो सोचा कि मैं ही तो पहला हुआ हूं, पहला चक्रवर्ती तो मैं ही हूं, इसके पहले तो भूमि थी, कोई चक्रवर्ती नहीं हुए थे, मैं ही चक्रवर्ती हूं, सबसे पहला चक्रवर्ती हूं। जाता हूं विश्वांचल पर्वत पर और एक बड़ी सी प्रशस्ति उसको सेनापति को लिखवा के देता है, बहुत बड़ी प्रशस्ति कि जाओ इसको वज्र के, वज्र के मतलब वज्र से इसको लिखो, टंकण करवाओ इससे कि मैं आदिनाथ का पुत्र भरत चक्रवर्ती जिसने छह खंड को जीता है, प्रथम चक्रवर्ती जिसने छह खंड को जीता है। सेनापति बड़े उत्साह के साथ, हाँ राजा जब बलवान होता है तो उसकी सेना ही बलवान हो जाती है, अपने आप उसके अंदर ही उत्साह आ जाता है। हाँ हमारे राजा पहले चक्रवर्ती, ऐसा करके चढ़ जाते हैं और वहां चढ़कर इधर नीचे भरत चक्रवर्ती देख रहा है और ऊपर जाके जैसे ही सेनापति उस शिला को देखते हैं, चेहरा उनका उदास हो जाता है। भरत चक्रवर्ती पूछते क्यों, क्या हुआ, टंकण नहीं हो पाएगा क्या, लिख नहीं पाओगे क्या, और लोगों को भेजना पड़ेगा क्या? नहीं स्वामी। तो फिर क्या दिक्कत है, प्रशस्ति छोटी है क्या, स्थान ज्यादा बड़ा है क्या? नहीं स्वामी, हम ये देख रहे हैं यहां तो एक अक्षर लिखने की जगह नहीं है। इतनी प्रशस्ति लिखी है उस पर, इतनी प्रशस्ति टंकण है कि एक अक्षर लिखने की भी जगह नहीं है। तो चक्रवर्ती क्या मेरे से पहले भी चक्रवर्ती हुए? हाँ स्वामी, अनेकों चक्रवर्ती होकर चले गए, आप क्या कह रहे हो मैं प्रथम चक्रवर्ती? अब भरत तो मैं पहला चक्रवर्ती हूं, तब भी मुझसे पहले भी हो चुके हैं। वसुधा काहू की नहीं हुई, ये वसुधा किसी की भी नहीं है। तुम आज जिसे अपना कह रहे हो, कल दूसरा उसे अपना कहेगा। आचार्यगण कई बार प्रवचन कहते हैं, यदि कोई स्त्री यदि आपको नहीं चाहे और यदि आप उसके जबरदस्ती स्वामी बनना चाहो तो क्या होगा? आप जी सब कहलाओगे? आप सब कहलाओगे कि व्यभिचारी कहलाओगे? कोई स्त्री आपको स्वीकार नहीं करे और जबरदस्ती उसको अपनी पत्नी स्वीकार करो, उसके जबरदस्ती पति बनने की कोशिश करो, तो जगत में आप व्यभिचारी कहलाओगे। तो ऐसे ही आचार्य पूछते हैं, आप अपने आप को भूपति कहते हो, क्या कहते हो? भूपति। इस स्वामी, इस पृथ्वी का स्वामी मैं हूं, इस जमीन का स्वामी मैं हूं, मैं इसका भूपति हूं। तो आचार्य पूछते, कब इस भू ने तुम्हें अपना पति स्वीकारा? कब इस पृथ्वी ने तुमसे कहा कि तुम मेरे स्वामी हो? कभी कहा कि प्रमोद किसी से, किसी पृथ्वी ने किसी से कहा क्या अमित कि तुम मेरे स्वामी हो? और हम जबरदस्ती उस पृथ्वी को, भूमि को कहते हैं मैं इसका भूपति, मैं इसका पति, मैं इसका भूपति, ये मेरी है। तो आप किसी को जबरदस्ती अपना बनाओगे तो व्यभिचारी कहलाओगे, व्यभिचारी कहलाओगे। ये किसी का नहीं है, आज तुम्हारे कब्जे में है, तुम इसे अपना मानते हो, कल दूसरे के कब्जे में हो जाएगी, दूसरा उससे अपना मानेगा, परसों तीसरे कब्जे में हो जाएगी, वो अपना कहेगा, आगे चौथे कब्जे में वो अपना कहेगा। पर है किसकी है? किसकी है बेटा ये? अनमोल, क्या नाम तुम्हारा? अमोल। अनमोल किसकी है ये? ये पृथ्वी है किसकी? ये जमीन है किसकी? सब तो अपनी अपनी बोल रहे हैं, सब तो अपनी बोल रहे हैं। ये वसुधा काहू की नहीं है, किसी की भी नहीं है। जब जब आपका उससे राग जुड़ने लगता है तो आपकी आपको दिखने लगती है, और जब आपका राग वहां से हट जाता है तो दूसरे की दिखती है। मेरा राग जब तक उस स्थान पर रहता है तो वो स्थान बिक भी जाए तब भी आपका ही रहता है। हाँ, त्रैकालिक पाप भुग का बंद करता है आदमी, त्रैकालिक पाप का, त्रैकालिक परिग्रह का बंद होता है, त्रैकालिक परिग्रह का जीव को, भूत का, वर्तमान का, भविष्य का। वो वस्तु रहती है एक वर्तमान में, लेकिन वर्तमान में रहती नहीं है, तब भी तीन काल का बंद होता है उसको। अब कैसे बंद होता है भैया? कभी कोई विमल जी जमीन खरीदी? क्या देख रहे तुम तो टुकुर टुकुर हमें। <laughs> तो कभी जमीन खरीदी क्या? तो इतना पूछ रहे हैं, हाँ या ना बोलो। <laughs> अब तो विमल जी बोलते नहीं, वे सोचते बोले तो फंसे, बोले ही मत ही, शांत रहो। चलो ठीक है, तुमसे नहीं पूछा, विनोद जी से पूछ ले रहे हैं। विनोद जी जमीन खरीदी, बेची कभी? किसी ने बेची? किसी ने बेची क्या जमीन? आप में से मकान, जमीन, प्लाट कुछ भी नहीं बेचा? ओ कोई बात नहीं, चलो ठीक है। मान लीजिए बेचते, अब जब चीज नहीं होती तो माना की करके करते ना ऐसा है कि माना कि आपने एक जमीन बेची, ठीक है, आपके मित्र आए, आप उनके रिश्तेदार आए, आप उनके साथ जा रहे हो, जो जमीन बेच दी उसके लिए आप क्या बोलोगे? आप जब आप जा रहे हो और रास्ते में वो जमीन पड़ी, वो तो आपने बेच ही दी, पैसा भी उसका ले लिया, रख भी लिया, उपयोग भी कर लिया, उसके बदले में दूसरी जमीन भी खरीद लिया आपने, उस पर भी अच्छे से रहने लगे। तो आप जब निकलोगे रास्ते में, जब वो जमीन, वो मकान, वो स्थान पड़ेगा, तो अमित क्या बोलोगे? अच्छा सही बताओ, हैं ये मेरी थी, ये मेरी थी, चली गई लेकिन मेरी थी। आज इतना बड़ा मॉल दिखाई दे रहा है इसमें, ये जमीन मेरी थी, मेरे दादा ने सस्ते में बेच दी। क्या बोलोगे हम? मेरे दादा ने सस्ते में बेच दी, ये मेरी थी, इस पर हमारा हक था, अभी भी मेरा अपन उस पर जुड़ा हुआ है। कोई कहे अरे तुम्हारी नहीं थी, कोई यदि कह दे तुम्हारी नहीं थी, ये तो उसकी थी, तभी लड़ लेगा उससे वहीं पे खड़े खड़े। प्रॉपर्टी तो बिक गई, वो दादा ने बेची थी, सुमेर चंद ने बैठी थी बेटा, दादा ने बेच दी थी। लेकिन जब तुम अमोल के साथ रास्ते में जा रहे थे और अमोल कह दे नहीं, और तुम कहोगे देखो ये तो हमारी थी पहले, और वो कह दे कि तुम नहीं तुम्हारी नहीं थी, ये तो उनकी थी मंत्री जी की, बेटा लड़ बैठोगे तुम इस बात पे, ऐसे कैसे कह रहे हो, हमारी थी। वो कह नहीं थी, थी थी थी, हमारी थी। आप पूछवाओगे, दिखवाओगे, देखो नहीं, पूछ लो इनसे, पूछ लो उनसे, पूछ लो, और यदि नहीं माना तो हो सकता लड़ भी लो तुम उससे। नहीं लड़ लोगे क्या? मेरी थी, तुम बान, मान क्यों नहीं रहे? मेरी थी, हमारे दादा की थी, उनने किया था।
आधी मंदिर में लड़ाई पता इसी बात पे होती है बस। क्या हमारे दादा ने, हमारे काका ने ये बनवाया था, तुमने उनकी फोटो क्यों नहीं लगवाई? तुमने बनवाया था? नहीं। कितने बनाया था? दादा ने बनाया। वो आए लड़ने? नहीं आए। तुम फिर तुमने कुछ दिया? नहीं दिया। दादा ने दिया था ना, उनकी फोटो लगाओ, उनका नाम लिखो। तो उन्होंने दिया था तो तो गए। अब अब नाम लिख भी देंगे, हट-, लगा भी देंगे, हटा भी देंगे, तो वो कुछ आने वाले नहीं है कहने वाले। लेकिन जो उसका संबंधी है, रिश्तेदार है, वो अभी भी उसका राग चल रहा है। तो वो वस्तु थी जो बेच चुके हैं, लेकिन फिर भी माता साड़ी तो दे देती है तुम बाई को, लेकिन जब भी पहन के आती ना, ये हमारी साड़ी है। <laughs> साड़ी तो दे देते हैं, अरे बहुत अच्छे दे देते हैं। आज भैया दीपावली है, आज होली है, आज दशहरा है, ले भाई एक साड़ी तुमको दे दे रहे जो पूरी पहन पान ली, अपने काम की नहीं है, घसीट पसीट ली पूरी साड़ी, अपन पहनना अच्छी नहीं लगती है, तो वो साड़ी दे देंगे। और फिर वो जब पहन के आएगी, ये दूसरी देखिए हमने साड़ी दी थी, मेरी यही साड़ी। <laughs> मतलब देने के बाद भी मेरापन नहीं छूटता। एक व्यक्ति जो कि एक कोट बनवाया तो उसने वो कोट उसको तंग होता था, काटता था, तो पहनता था, अच्छा नहीं लगता था। वो एक दो बार पहना उसने, लेकिन अच्छा नहीं लगा। लोगों ने कोई भी उसकी वो नहीं कही, तारीफ भी नहीं करी कि अच्छा है कैसा है। तो फिर उसको लगा छोड़ो यार ये कोट क्या करेंगे। एक दिन उसका मित्र आया, उसने कहा यार कोई कोट है क्या तेरे पास? तो उसने कहा है। उसने सोचा अच्छा वाला नहीं देते, अपन उसको वो वाला दे देते जो खराब वाला, जिसे कोई देखता भी नहीं है, है ना, जैसे कोई देखता भी नहीं था, अच्छा भी नहीं लगता था, और वो अपन को काटता भी था। तो उसने कहा हाँ दे दूंगा, है, पर सुन किसी को बोलना नहीं तेरा कोट है। वो मित्र बोलता है तो किसी को बोलना नहीं तेरा कोट, नहीं तो मेरी बेइज्जती हो जाएगी चार लोगों के सामने। तो बोलता है ठीक है नहीं बोलूंगा, है ना। अब वो उसको पहन के पार्टी में गया। अब देखो सारे कपड़े हर व्यक्ति, व्यक्ति पे शोभित नहीं होते। हो सकता है जो कपड़ा आप पे शोभा नहीं दे रहा हो वो दूसरे पे दे जाए, क्योंकि कपड़े भी बड़े वो होते हैं, हाइट देखकर चेहरा देखकर अपना और असर दिखाते हैं। हाइट देखकर चेहरा देखकर, वही एक लंबा व्यक्ति कुर्ता पजामा पहने तो बढ़िया अच्छा लगता है, वही नाटा व्यक्ति पहन ले कुर्ता पजामा, कुर्ता ही पैर तक जाता है, तो उस पर शोभा नहीं देता। मतलब कपड़े भी हर व्यक्ति पर शोभा नहीं देते, सबको अपने अपने हिसाब से कपड़े खरीदना चाहिए। दूसरे देख, आप लोग क्या करते हो, दूसरे के देख के खरीद लेते हो। वो कौड़ी उसके पास तो बड़ा सुंदर लग रहा है चेहरे पर, उस पर तुमने खरीद लिया, पर तुम्हारा चेहरा वैसा नहीं था ना। वो गोरे चेहरे पर अच्छा लग रहा था, तुम्हारा काला था, अथवा काले चेहरे पर अच्छा लग रहा तुम्हारा गोरा था।
तो हर वस्तु हर किसी शोभा नहीं देती। तो अब वो को-, कोट उसने पहना, अब पहना पर उसके ऊपर एक तो वो उससे कम मोटा था तो उससे फिट आ गया, फिट आने के बाद लंबा भी था तो कोट उस पर सूट कर रहा था, उसके हिसाब से कोट उसके ऊपर सूट कर रहा था। अब वो व्यक्ति और जो दूसरा जिसने दिया था उसने बहुत अच्छा नया सा कोट और अच्छा पहना, लेकिन पूरी पार्टी में जब वो गया तो कोई उसके कोट के बारे में पूछे नहीं, और जिसको दिया था दोस्त को उसके, अरे यार क्या बढ़िया कोट है, कहाँ बनवाया, कहाँ सिलवाया। अब वो साथ में दोस्त, अरे इसने नहीं सिलवाया, मेरा कोट है। <laughs> तो वो दोस्त कहता है यार तुम्हारी बेइज्जती क्यों कर रहे हो, ले तेरा कोट, नहीं चाहिए तेरा कोट। अरे अरे नहीं नहीं नहीं, किसी को नहीं बोलूंगा, तुम नहीं, तुम यार सबको बोल रहे हो यार मेरा कोट है मेरा कोट है, अब किसी को नहीं बोलूंगा। तो थोड़े और चले, पार्टी बढ़ी, तो किसी ने कहा यार क्या सुंदर कोट है। वो दोस्त साथ ही, अरे ये मेरा था, अब दे दिया मैंने, मतलब मेरा नहीं है, दे दिया इसको। वो मित्र बाद में, अरे यार तुम बात तो वही है, ऐसे पकड़ो चाहे ऐसे पकड़ो, फिर तुम वो अपना बोल रहा कि मेरा था, बेइज्जती करा रहे तुम, नहीं चाहिए तुम्हारा कोट। नहीं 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 बोलूंगा, नहीं बोलूंगा, तुम चलो। अच्छा, फिर थोड़ा और समय चला, फिर किसी ने फिर तारीफ कर दी, अब उससे फिर नहीं रहा, उसने फिर कह दिया मैंने भी पहले इसको पहना था। <laughs> मैंने भी इसको... तो यही स्थिति होती है, जब तक वस्तु हमारे पास रहे तब तब और हमसे चली भी जाए, लेकिन हमारा राग उससे छूटता नहीं है, तैकालिक राग का बंद कराता है हमको। तो वस्तु चली गई, उसके लिए क्या कहते हैं, ये मेरी थी, ये मेरी थी। और कोई अब कोई कहे हम तो ऐसा बता रहे हैं मेरी थी, हमारा थोड़ी ना राग है, ठीक है अच्छा बता रहे हो, उसका कोई का, दूसरे का नाम लेके देख लो उसकी जगह पे, पता चल जाएगा तुम्हें राग है कि नहीं है। कोई कहता है कि नहीं हम तो, ये तो बताना पड़ता है ना किसकी थी, तो हम सामान से बता रहे हैं किसकी थी, तो ठीक है यदि तुम्हें राग नहीं है ना, तो दूसरे व्यक्ति वहीं उसी समय कहते हैं ये उसकी थी इनकी नहीं थी, फिर देखो लड़ते हो कि नहीं लड़ते, सो पता चल जाएगा राग था कि नहीं था। तो ये तो हो गया एक भूतकालिक राग, वस्तु है नहीं है, चली भी गई, तब भी माताओं साड़ी हमारी थी, ठीक है नहीं तुम्हारी साड़ी नहीं कि तुमने दी कि नहीं दी कभी, भाई को दी कि नहीं दी, वो पहन के आती नहीं आती कभी, आई तो तुमने कभी सोचा नहीं कैसा, हाँ, तब भी पाप का बंध हो रहा है नहीं तुम, इसलिए ध्यान रखना। परिग्रह परिमाण तो कर लिया तुमने, हम 20 साड़ी ज़्यादा नहीं रखेंगे, 30 साड़ी ज़्यादा नहीं रखेंगे, 40 साड़ी ज़्यादा नहीं, 50 साड़ी ज़्यादा नहीं रखेंगे, लेकिन तुम्हें उसको देख देख कर मेरी थी मेरी थी ऐसा आ रहा ना, वो साड़ी अभी भी तुम्हारी है।
अभी भी तुम्हारी है। तुम सोच रहे हो हमने तो हटा दिया, मेरे पास तो पचासी गिनती की है, तो तुमने एक नंदबाई को दे दी, एक भौजाई को दे दी, एक जेठानी को, एक देरानी दे। अब जब वे पहनती तो कहती ये हमने दी थी इनको, ये हमने दी थी इनको, ये हमने दी थी, इनके पास कहाँ इतनी साड़ी अच्छी खरीदने की है, वो तुम्हारी साड़ियाँ ज़्यादा हो गई थी ना, तो हमने परिग्रह परिमाण किया था ना, तो हमने बस दस साड़ी निकाली थी, फिर दस साड़ी हमने एक नंदबाई को दी थी, एक भौजाई को दी थी, एक जेठानी को दी थी, एक देरानी दे दी, एक इसको दे दी तो उसको दे दी थी, और हर दिन उसको गिनाती हो, उसकी याद रखियो अभी भी कि किस किस को दी थी। कोई कह देगा उसको नहीं दी थी तो लड़ जाओगे, यार कैसे नहीं दी, पूछवा लो तुम, दी थी कि नहीं दी थी। तो मतलब आपके अंदर अभी भी वो वस्तु का राग चल रहा है ना, वो अभी भी आपकी ही है। वस्तु हो ज-, जरूरी नहीं है, बस राग के लिए वस्तु साथ में हो ये जरूरी नहीं है। परिग्रह के लिए वस्तु, एक भिखारी के पास कुछ नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि वो निष्परिग्रही है। एक भिखारी के पास कुछ भी नहीं, रहने के लिए मकान नहीं है, पहनने के लिए कपड़े नहीं है, खाने के लिए अनाज नहीं है, रखने के लिए पैसा नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो क्या वो निष्परिग्रही है? क्या वो निष्परिग्रही हो जाएगा? नहीं, निष्परिग्रही नहीं है। उसके अंदर सतत भाव चल रहा है, ये बिल्डिंग मुझे, काश मेरे पास में ऐसी बिल्डिंग मिल जाती तो छोड़ूंगा नहीं, काश मेरे पास ऐसे कपड़े, तो मेरे पास इतना पैसा हो, मेरे पास धन, चौबीस घंटे उससे भावना चल रही है। वो कुछ नहीं होकर भी परिग्रही है, वो कुछ नहीं होकर भी परिग्रही है।